तो फाइनली यहाँ पर जो हमने आपको एक पोल दिया था Honor Play या फिर Realme U1 उस पोल में Honor Play का काफी जादा वोट आया है और यहाँ पर आपकी बात को सुनी गई है और यहाँ पर हम Honor Play आपके लिए लेकर क्या आया है उसका Unboxing है नो डाउट Unboxing काफी लेट हो रहा है हमारे चैनल पर लेकिन आपने रिक्वेस्ट किया था तो मैं इससे ले आया आप तक और इसका पूरा सीरीज आएगा इसके कवर ऐसे सीरीज सारा कुछ और Honor Play के अंदर देखिए चली देखते हैं कि डबबे के अंदर क्या है तो आपके रिक्वेस्ट पर हमने यहां Honor Play मगाया है तो फटा-फट इसी बात पर वीडियो को लाइक कर दीजिए चली हम डबबा खोलते हैं आपको इस स्पेसिफिकेशन इसका बता दें Octa-Core CPU इसमें दिखता है 4 x 2.36 GHz का और दूसरा है 4 x 1.8 GHz का 4 GB और 64 GB वाला यह वेरियंट है और इसमें 16 cm का बोलू तो फिर Full HD Plus डिस्प्ले आपको दिख जाता है और रियर कैमरा इसमें आपको दिखता है solar plus 2 MP का फ्रंट है 16 MP का इसमें dual VOLT support आपको मिल जाता है फिंगर प्रिंट सेंसर और 3750 mH की बैटरी और इंसाइड दी बॉक्स यहाँ आप अपने देखी लिया यहाँ पर आपको सबसे बड़ी अच्छी बात है कि यहाँ पर आपको एक केस दिखता है जो कि नॉर्मली हर एक handset के साथ हर एक brand companies नहीं देती है तो यहाँ पर केस आपको दिख जाता है कुछ user manuals दिख जाता है और और की तरफ से तो यहाँ पर आप ही के request पर हमने यहाँ अनर प्ले मंगाया है और यहाँ पर definitely मैं request तो करी सकता हूं कि आपको यहाँ पर अगर हमारे वीडियो देख रहे हैं तो YouTube पर ही देख रहे होंगे YouTube के नीचे आपको वीडियो के नीचे एक subscribe बटन दिखेगा उस पर क्लिक करके आप चैनल को subscribe कर लिजे ताकि जो भी हम वीडियो हम डाले आपको real-time basis पर आपके mobile पर notification आपको यहाँ पर मिल जाए और यहाँ पर अभी हम Honor Play को अपना setup कर रहे हैं आपके जो भी सवाल सुझाओ है अगर ऐसे series आपको कुछ चाहिए इसका तो वो भी आप मुझ अब तक तो exactly नहीं लेकिन उसके आसपास यह definitely पहुचता है तो चलिए यहाँ पर अभी हम Honor Play के settings में भी हैं यहाँ आपको मैं दिखा दूँ कि device name यहाँ Honor Play आपको दिख रहा है model C-O-R-A-L-00 और build number यहाँ पर है C-O-R-A-L-00 8.2.0 EMUI वर्जन यहाँ पर आपको 8.2.0 और Android वर्जन 8.1.0 देखने को मिलता है यहाँ पर CPU आपको High Silicon Kirin 970 और RAM 4GB का और internal memory आपको यहाँ जो free मिलता है वो 51.96 मिलता है तो चलिए अभी हम यहाँ पर camera को भी देख लें कि exactly camera कैसा और first impression camera में कैसा दिखता है तो यहाँ पर कुछ normal settings करने होता है यहाँ पर normal settings के बाद यहाँ पर बहुत सारा आपको यहाँ पर options मिल जाता है aperture mode portrait photo video AR lens यहाँ पर अभी मैं एक image क्लिक करके आप तक ले करके आता हूं कि आप देखो कि exactly image कैसा आपको दिख रहा है यहाँ इसकी बताओं तो first impression rear camera का मुझे बढ़ियां लग रहा ह यहाँ पर definitely अपने price point को justify कर रहा है लेकिन यह भी बहुत ही कम समय होगा बताने के लिए की camera की quality कैसी है definitely usage के बाद ही आपको properly बताऊंगा की camera की quality कैसी है लेकिन फिलहाल के लिए यहाँ पर detailing बहुत अच्छा दिख रहा है आप देखी सकते हैं कि मैंने यहाँ इसे zoom किया ले अच्छी खासे देख रही है इसका एक अलग से आपको full review मिल जाएगा तो यहाँ पर अगर मैं build quality और design की बहुत ही अच्छा है और no doubt यहाँ पर honor इसको justify करता है पीछे आपको यहाँ पर AI camera दिखता है और made in India दिखता है आपको सबसे बड़ी बात और यहाँ पर build quality बहुत ही शांदार है अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको camera in-ear speaker और कुछ sensors यहाँ पर out notification light आपको दिख जाता है honor play के device में यहाँ पर side में अगर मैं बात करूँ तो power button volume up and down यहाँ पर keys आपको मिल जाता तो फटा फट लाइक कीजिए वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें चैनल को और बोलते रहे जाहिंद वंदे मात्रव